प्रश्टाचार को लेकर इनमें बड़ी आत्मियता है बड़ा प्रेम है इसलिए 20 लाख करोड रुप्ये के ब्रश्टाचार की गारंटी देने वाली ये लोग बड़े प्रेम से बड़ी आत्मियता से आपस में मिल रहे हैं साथियों द्रश्टाचार की इस दुकान में जूटे हुए ये सभी परिवार बात के कट्टर समर्थक है न खाता न वही जो परिवार कहे वही सही लोग पंत्र के लिए कहा जाता है आप दे पीपल बाई दे पीपल फ्र दे पीपल लेकिन इन परिवार बादियों का मंत्र है आप दे फैमिली बाई दे फैमिली फार दे फैमिली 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 फास्ट नेशन नथे इन लोगों का मोटो है इनकी यही प्रेरणा है यह लोग देश के लोगतंत्र को देश के समिधान को अपना बंधक बनाना चाहते हैं इनके लिए मैं यही कहना चाहूंगा नफरत है नफरत है गोटाले है तुष्टी करन है मनकाले है नफरत है गोटाले है तुष्टी करन है मनकाले है परिवारबाद की आग के दस्टकों से देश हवाले हैं साथियों इनके लिए देश के गरीब के बच्चों का विकास नहीं बलकि अपने बच्चों का अपने भाई भतीजों का विकास माईने रखता है आज कल आप देखते हैं कि देश में स्टार्ट अफ बढ़ रहे हैं हमारे युवा बड़ी संखा में पैटेंट करा रहे हैं ट्रेड मार रेजिस्टर करा रहे हैं पॉर्ट की दुनिया में मेरे देश के नौजवान चाय हुए है बेटियां कमाल कर रही हैं ये युवा शक्ति हमारे देश में पहले भी थी लेकिन इन परिवारवादी पार्टियों ने कभी देश के सामान्य युवा की शक्ति के साथ न्याय नहीं किया इनकी एक ही विचारदारा है एक ही एजंडा है अपना परिवार बचाओ परिवार के लिए ब्रस्ताचार बढ़ाओ इनका कॉमन मिनिमम प्रोग्रेम है देश का विकास रोकना अपने कुशाशन पर परिदा डालना और अपने ब्रस्ताचार के विरूत कारवाई को रोकना अब देखिए ये जो जमाद इखटी हुए है ना उनके कुन्वे में बड़े से बड़े गोटालों पर अपरादों पर इनकी जुबान बंद हो जाती है जब किसी एक राज्य में इनके कुशाशन की पोल खुलती है तो दूसरे राज्यों की ये लोग फौरन उसके बचाओं में तर्क देने लगते हैं कही बाड़ गोटाला होता है किसी का अपराण होता है तो कुन्वे के सारे लोग सबसे पहले चूप हो जाते हैं आपने देखा है कि कुछ दिर पहले ही पश्चिम बंगाल में पंचायत चुनाव हुए वहाँ सरे आम हिंसा हुई लगातार खुम खराबा हो रहा है इस पर भी इन सब की बोलती बंध है कॉंग्रेस के लेट के अपने कारकरता वहाँ खुद को बचाने की गुहार लगा रहे हैं लेकिन कॉंग्रेस और लिप के नेताओं ने अपने स्वार्थ में अपने कारकरताओं को भी मरने के लिए छोड़ दिया है राजसान में बेटियों से अत्याचार हो या परिच्छाओं के पेपर लीक हो रहे हो इन्हें कुछ दिखाई नहीं देता परिवर्तन की बाते करके जनता से विश्वास गात करने वाले जब करोडों का शराब गोटाला करते हैं तो ये कुनबा फिर उन्हें कवर देने लग जाता है इनका कट्टर दिखाई देना बद्ध हो जाता है जब देश की कोई एजन्सी इन पर कारवाई करती है तो उनका टैप रिकडर शुरू हो जाता है कुछ हुआ ही नहीं सब साजीस हैं हमें फसाया जा रहा है आप तमिलनाडु में देखिए बस्टा चार के गोटाले के अनेक मामले सामने आ रहे हैं लेकिन इनके कुल्बे के साड़े दलों ने पहले ही सब को क्लिंचिट दे दी है इसलिए इन लोगों को पहचाने रहिए साथियों उनको जान लीजिए इन लोगों से सतक रहिए भाई वेनों साथियों इन लोगों की साजिसों के बीच हमें देश के विकास के लिए खुद को समर्पित रखना है आज दुनिया में अनेक उदारन है जहां दीपों ने और समुद्र किनारे बसे छोटे देशों ने अभूत पुर्व प्रगति की है जब उन्होंने प्रगति का रास्ता चुना तो उनके सामने भी चुनोतिया थी सब कुछ सरल नहीं था लेकिन उन देशों ने दिखाया है जब विकास आता है तो हर प्रकार के समाधान लेकर आता है मुझे विश्वास है अंडमान निकोबार बिस समों में हो रहे विकास के काम इस पूरे एक शेत्र को और ससक्त करेंगे कनेक्टिविटी की ये नई सुमिधा वीर सावरकर इंटरनेशनल एरपोर्ड का नया टर्मिनल्स सब के लिए लापकारी हो इसी कामरा के साथ वीडियो कांफरेंस के इस कारकम में भी इतनी बड़ी तादाद में आप लोग आए आपकी खुशी में यहां से अनुभो कर रहा हूँ आपका उत्सा में अनुभो कर रहा हूँ ऐसे मोके पर एक नया विश्वाद नया संकल पर ले करके देश आगे बड़े अन्नमानिकोबार भी आगे बड़े इसी कामरा के साथ आप सब को बहुत बहुत शुप कामरा हैं बहुत बहुत धन्यवाद